नमस्कार, एक बार हम फिर से स्वागत करते हैं आपका। एक्चुअल में दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं HyperText transfer Protocol। क्या ध्यान सुनिए आप लोग, HyperText transfer Protocol मतलब क्या हुआ कि HyperText transfer Protocol, इसका मतलब क्या होता है? Transfer between two computer, means किसी भी डेटा, किसी भी टेक्स्ट को, किसी भी मल्टीमीडिया को हम लोग कहां ऑन द वेब ट्रांसफर कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, क्या क्या इसके अंदर आते हैं, कैसे इसके बारे में हम लोग जानेंगे। इस वीडियो को आप लोग आखिरी तक देखते रहिए। आज आप लोगों को पूरा HTTP का मामला क्लियर हो जाएगा, कभी भी आप लोगों को HTTP की प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती दोस्तों। बस आप लोग इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहिएगा। तो मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए मित्रों कुछ अच्छा सीखते हैं। तो मित्रों हम लोग बात करने वाले हैं HTTP के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? HTTP के बारे में बात करने हैं, HyperText transfer Protocol। सीधा सा फंडा आप लोग समझ लीजिए कि सेट ऑफ रूल्स होता है। क्या होता है भाई? प्रोटोकॉल तो आप लोगों को पता है कि प्रोटोकॉल्स क्या होता है, सेट ऑफ रूल्स होता है। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो हमारे प्लेलिस्ट में वीडियोस प्रोटोकॉल के पड़े हुए हैं। What is protocol, types of protocol, हमारा FTP, TFTP, telnet, फिर HTTP की बात हम लोग कर ही रहे हैं आज। तो हमारा HTTP क्या है? सेट ऑफ रूल्स होता है। क्या होता है भाई? सेट ऑफ रूल्स होता है to exchange file on W W W. अब सर, सर, सीधी सी बात हमारा समझिए आप लोग कि ये क्या करता है, टू एक्सचेंज करता है। कहां पे? डब्ल्यू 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 के पास ये क्या करता है, एक्सचेंज करता है। अब जैसे हम लोग इसका छोटा सा एक डिफिनीशन देख लें, मैंने नोट कर दिया है यहां पे। HTTP is a protocol, hypertext transfer protocol क्या होता है, is a protocol which allows the fetching resources. क्या करता है ये? पूरे, अ, अलाउ करता है कि fetching resources such as HTML document. जैसे हमारा फॉर एग्जांपल की बात करें तो क्या होगा, HTML डॉक्यूमेंट हमारा होता है। It is a foundation of any data exchange on web. सीधी सी बात है कि ये क्या करता है, डेटा को एक्सचेंज करता है वेब पे। And it's client and server protocol, इसको हम लोग क्या कहते हैं, क्लाइंट एंड सर्वर प्रोटोकॉल भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम लोग? क्लाइंट एंड सर्वर प्रोटोकॉल कहते हैं। Client and, client and server क्या होता है, अगर आप लोगों को ये नहीं पता हो तो आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। बाकी की बातें हम लोग बात अभी करते हैं तुरंत, ठीक है। तो हम क्या देखें, हमारा HyperText transfer Protocol क्या होता है, अलाउ करता है फिचिंग रिसोर्सेज के लाइक एज HTML डॉक्यूमेंट जो हमारा हो सकता है, foundation of and data exchange on web. क्या करता है ये, डेटा को एक्सचेंज करता है वेब पे। फॉर एग्जाम्पल की बात करें, तो user can exchange, user can exchange text file, ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए, text file, graphic file, image की बात कर लें, sound, video and other multimedia users. मतलब आप लोग कुछ भी ये सारी चीजों को क्या कर सकते हैं, आसानी से प्रोटोकॉल, ये सेट ऑफ रूल्स होता है, इसको हम लोग ट्रांसफर कर सकते हैं दोस्तों। तो ये भी हमारा एक प्रकार का प्रोटोकॉल। आप लोग देखते होंगे कि कोई भी वेबसाइट जब लिखी होती है, फॉर एग्जांपल की बात करें, अगर गूगल डॉट कॉम लिखा होता है तो HTTP होता है, क्या होता है, H T T P colon dot double black slash W W W dot Google dot com होता है ना, ऐसे होता है हमारी वेबसाइट। तो ये हमारा जो है ये क्या है, HyperTexttransferProtocol होता है दोस्तों, जो कि अलाउ करता है किसी भी डेटा को हम लोग कैसे एक्सचेंज कर सकते हैं। ये वेब सर्वर को डिजाइन करता है, HTTP से हम लोगों का HTML रिक्वेस्ट भेजता है, HTML के तरीके से हमारा ये दोस्तों होता है। तो ये है हमारा कंप्लीट क्या है, HTTP की, HTTP की हम लोग बात कर रहे हैं। हमने इसके पहले क्या बात किया था कि प्रोटोकॉल कितने टाइप्स के होते हैं, तो हमने बताया था आपको स्टैंडर्ड होते हैं और प्रोप्राइटरी होते हैं। इन दोनों के डिटेल्स मैंने पढ़ा चुका है। अब हमारा बचा था स्टैंडर्ड का कौन कौन सा बचा था, सबसे पहले हमने बात किया किसका, FTP, दूसरा क्या बात किया TFTP की बात किया, तीसरा हमने टेलनेट देखा, चौथा HTTP, फिर उसके बाद गोफर की बात हम लोग करने वाले हैं दोस्तों। तो ये हमारा HTTP, एक बार फिर से आप लोग समझ लीजिए, it is a protocol which allows the fetching resources such as HTML document, it is a foundation of any data exchange on the web and its client and server protocol. इस ये जो हमारा होता है क्या करता है, ये, ये सेट ऑफ रूल्स होता है use to exchange file on W W W. कहां करता है ये, किसी भी लिंक द्वारा हम जो है डब्ल्यू डब्ल्यू में जोड़ सकते हैं। इससे क्या होगा, कोई भी आसानी से वेबसाइट डाल के सर्च कर सकता है। तो ये भी हमारा एक प्रकार का प्रोटोकॉल होता है दोस्तों, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो एक बार आप लोग लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अगर आप लोग कोई सुझाव देना चाहते हैं तो एक बार हमें कमेंट जरूर करिए, मैं उस कमेंट का रिप्लाई आप लोगों को अवश्य करूंगा। बाकी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।